नमस्कार मित्रों, स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का मेरे YouTube channel Tarun sir पर। तो गाइज़ इस वीडियो में मैं आप लोगों को जावा में नेस्टेड लूप का यूज़ करते हुए ये प्रोग्राम, ये जो पैटर्न है, ये प्रिंट कराने का प्रोग्राम बनाना सिखाऊँगा। देखिए, मैंने प्रीवियस वीडियो में भी कई बार बताया, सबसे पहले हमें आई को आइडेंटिफाई करना है, यानी जो आउटर लूप सेटअप करना है उसको आइडेंटिफाई करना है। तो अभी आउटर लूप अगर देखें तो फाइंड आउट करने का तरीका ही आपको स्टार्टिंग देखनी है। अगर स्टार्टिंग चेंज हो रही है तो वाई का मान होगा, या एंडिंग चेंज हो रही है तो वाई का मान होगा। एंडिंग यहाँ पे देखिए हर लाइन में सेम है, ए है, दैट मीन्स ये आई की वैल्यू नहीं है। स्टार्टिंग अगर देखें, फर्स्ट लाइन में ई से, सेकंड में डी से, थर्ड में सी से, फोर्थ में बी से एंड फिफ्थ में ए पर हो रही है। दैट मीन्स ये क्या है, आई का मान है, यानी ई से लेकर ए तक आई का लूप हमें सेटअप करना होगा। तो ये कोड लिखने के लिए हम यूज करते हैं सबलाइम टेक्स्ट का। नाउ जो एग्जिस्टिंग फाइल बनी हुई है वो मैंने क्लोज करी, जावा फोल्डर पे राइट क्लिक किया, न्यू फाइल, इसे हमने सेव कर दिया पैटर्न 34.java नाम से। नाउ हमने यहाँ पे क्लास बनाई पैटर्न 34, ठीक है। इस क्लास पे हमने पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन बनाया, मैंने इसके लिए शॉर्टकट बना रखा है PSVM। तो ये हमारा मेन फंक्शन बन गया। नाउ हमने कैरेक्टर टाइप के दो वेरिएबल बना दिए आई एंड जे। सबसे पहले हमने लूप सेटअप किया i equal to character E से i greater than equal to character A, i minus minus. अब देखिए अंदर जो प्रिंटिंग वाला लूप है वो हम देखते हैं वो कैसे काम कर रहा है। सो बेसिकली ये अंदर वाला लूप अगर हम देखें तो ये जो वैल्यूज प्रिंट हो रही है जे का मान है। अब देखिए स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है जे की, आई के मान से। जब पहली बार आई का मान ई है तो स्टार्टिंग ई से हो रही है, जब डी है तो डी से हो रही है। टर्मिनेशन हमेशा कहाँ पे हो रहा है, ए पे। सो, हमने जे इक्वल टू सेट किया i, j greater than equal to a and j minus minus. इसमें हमने प्रिंट करा दिया system dot out dot print j की वैल्यू को, एंड जैसे ही ये लूप खत्म हुआ उसके बाद में हमने प्रिंट एलन का यूज करके न्यू लाइन लगा दिया है। अब हम राइट क्लिक करके ओपन कंटेनिंग फोल्डर में जाएँगे एंड इस प्रोग्राम को रन करा के देखेंगे। सो, जो फोल्डर ओपन हुआ वो हमने खोला, एड्रेस बार में जाके टाइप किया हमने cmd यानी command prompt, java c pattern thirty four dot java. Java c command क्या करती है, कंपाइल का काम करती है। पैटर्न 34 डॉट जावा क्या है, हमारी जावा सोर्स फाइल है। एंटर प्रेस किया, अगर कोई एरर होगी तो एरर शो हो जाएगी, वरना प्रॉम्प्ट रिपीट होगा। प्रॉम्प्ट रिपीट हो गया, दैट मीन्स एरर नहीं है। अब इसे हम रन कराना चाहते हैं तो हम कमांड यूज करेंगे जावा एंड जो हमारी क्लास है उसका नाम देंगे पैटर्न 34 हमारी क्लास का नाम था एंड यही पैटर्न हमें एग्जैक्टली प्रिंट कराना था।
ठीक है guys, sorry, now step by step हम इस लूप को मैं आपको समझा देता हूं कि किस <coughs> सॉरी तो स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं किस तरह से काम कर रहा है। देखिए आई की वैल्यू सबसे पहले क्या हुई, ई। कंडीशन चेक हुई I greater than equal to A है क्या, ये कंडीशन ट्रू। आई के लूप में आया, यहाँ पे J set, J equal to set हो गया आई, आई का मान क्या है अभी, ई है, है ना। कंडीशन चेक हुई J greater than equal to A है क्या, ट्रू है, तो ई प्रिंट हो जाएगा, आउटपुट में आ गया है हमारे ई। ठीक है, इसके बाद में जे माइनस माइनस होगा, जे में ई था, एक कम हुआ तो डी रह गया, J greater than equal to A है क्या, ट्रू है, लूप में आया, जे का मान प्रिंट कराया, इस बार क्या प्रिंट हो जाएगा हमारे लिए, डी। ठीक है, फिर से जे माइनस माइनस, जे का मान सी, कंडीशन चेक हुई J greater than equal to A है क्या, ट्रू है, लूप में आएगा, जे का मान प्रिंट कराएगा, that is C, C print हो गया। फिर जे माइनस माइनस, जे का मान घट के बी, कंडीशन चेक हुई J greater than equal to A है क्या, ट्रू है, जे का मान प्रिंट हुआ, इस बार प्रिंट हो जाएगा बी। ठीक है, फिर जे माइनस माइनस, जे का मान घट के ए, कंडीशन चेक हुई J greater than equal to A है क्या, ट्रू है, जे का मान प्रिंट हुआ, जे में ए पड़ा था तो लास्ट में प्रिंट हो गया इस पैटर्न की फर्स्ट लाइन में हमारे पास ए। ठीक है guys, now J minus minus, J का मान जो है वो ए से भी कम हो गया, कैपिटल ए से, तो J greater than equal to A की कंडीशन हो गई फॉल्स। लूप से बाहर आया, न्यू लाइन प्रिंट करी, वापस ऊपर गया आई माइनस माइनस, इस बार आई का मान कितना हो गया, पहले ई था, अब घट के क्या रह गया, डी। कंडीशन चेक हुई I greater than equal to A है क्या, ट्रू है, लूप में आया, जे इक्वल टू सेट हो गया आई, आई मतलब डी, तो इस बार जो जे का लूप है वो कहां से कहां तक चलेगा, डी से लेकर के greater than equal to A तक, तो डी से लेकर के ए तक की वैल्यूज जो है वो प्रिंट हो जाएगी इस बार। फिर जे माइनस माइनस होगा, जे का मान ए से कम हो जाएगा तो लूप टर्मिनेट हो जाएगा। फिर न्यू लाइन प्रिंट करेगा, वापस ऊपर आई के लूप पे जाएगा, आई का मान डी से घटकर क्या हो जाएगा, सी। कंडीशन चेक होगी I greater than equal to A है क्या, ट्रू है, लूप में आया, जे इक्वल टू सेट हो गया सी, कहां तक चलेगा, J greater than equal to A तक, तो इस बार क्या प्रिंट करेगा, पहले सी फिर बी फिर ए, तो थर्ड लाइन में सी बी ए प्रिंट हो जाएगा। फिर जे का मान घट के ए से भी कम हो जाएगा। अब कंडीशन चेक होगी कि J greater than equal to A है क्या, ये कंडीशन फॉल्स, लूप से बाहर आया, न्यू लाइन प्रिंट करेगा, वापस ऊपर जाएगा, आई माइनस माइनस, आई का मान घट के बी, कंडीशन चेक हुई I greater than equal to A है क्या, ट्रू है, लूप में आया, जे इक्वल टू आई से, आई का मान कितना है, बी है, कहां तक चलेगा, J greater than equal to A तक, तो इस बार क्या प्रिंट कर देगा ये बी एंड ए।
फिर जे माइनस माइनस जे का मान ए से भी कम, condition false, J greater than equal to A की, लूप से बाहर आएगा, न्यू लाइन प्रिंट करेगा, वापस ऊपर जाएगा, आई माइनस माइनस, आई का मान बी था, बी से घट के क्या रह जाएगा अब ए। कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to A है क्या, ट्रू है, क्योंकि आई में क्या पड़ा है, ए पड़ा है। लूप में आया, जे इक्वल टू सेट हो गया आई यानी कि ए। अब कंडीशन चेक होएगी, देखिए जे बड़ा या बराबर है क्या ए के, ट्रू है, ए प्रिंट हो जाएगा, ये ए प्रिंट हो गया हमारा। फिर जे माइनस माइनस होगा, जे का मान घट के 64 यानी ए से भी कम हो जाएगा, बैकग्राउंड में यूनिकोड काम आते हैं। तो अब कंडीशन चेक हुई, J greater than equal to A है क्या, ये कंडीशन फॉल्स। लूप से बाहर आया, न्यू लाइन प्रिंट करी, वापस ऊपर गया आई माइनस माइनस, आई की वैल्यू हो जाएगी ए से भी कम यानी 64, कंडीशन चेक होगी I greater than equal to A है क्या, ये कंडीशन फॉल्स, तो लूप हमारा टर्मिनेट हो जाएगा। लूप टर्मिनेट होने पर लूप से बाहर आया आई के, इसके बाद में प्रोग्राम खत्म हो रहा है तो हमारा प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाएगा। तो दोस्तों ये प्रोग्राम हमने देखा जिसकी हेल्प से हमने ये पैटर्न प्रिंट कराया है। नेस्टेड लूप का ये बेसिक प्रोग्राम था हमारे पास एक। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये प्रोग्राम और जो लॉजिक मैंने आपको बताया ये समझ आया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट आपको रह जाता है, किसी कारणवश कुछ बात समझ में नहीं आई है मेरी, तो मैं निवेदन करूंगा आपसे कि आप इस वीडियो पर कमेंट करें और अपने डाउट को पोस्ट करें ताकि मैं उसे क्लियर कर सकूं। आप अगर पर्सनली मुझसे कुछ सजेशन चाहते हैं या डाउट क्लियर करना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है double seven four two eight one double seven double seven. इस नंबर पर आप व्हाट्सएप पर भी मुझसे अपने डाउट्स को डिस्कस कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इन वीडियोस को, मेरे चैनल को अपने दोस्तों के साथ, जूनियर्स के साथ शेयर करें ताकि वो लोग भी प्रोग्रामिंग अच्छे से सीख सकें और कोडिंग उन्हें समझ में आए। Guys, thank you, thanks a lot for watching this video. Have a nice day, have fun, enjoy.